दोस्तों आज हर इंसान सिर्फ पैसे के पीछे भाग रहा है यह बुरी बात नहीं है लेकिन अपनी सेहत के साथ समझाओता ना हो तब ज्यादातर लोग काम के चलते अपने शरीर का ख्याल नहीं रख पा रहे हैं जिसकी वजह से हर दूसरा व्यक्ति किसी ने किसी मिमारे से जूज रहा है टेक्नलोजी के इस जमाने में ज्यादा से ज्यादा वक्त कंप्यूटर वा मुबाइल में अपना ज्यादा टाइम बिताते हैं जिसके कारण आखों में कम चूरी एक ही जिगा पर लंबे समय तक बैठे रहने के कारण मोटापा अनेंद्रा हार्ट से करना शान समझता है और यह दिखावा उसको महगा पड़ रहा है इसी वजह से कम उम्र में बालों का जड़ना उम्रे से पहले बुढ़ापा अनिंद्रा की समस्या मोटापा शारेलिक कमजोरी से परिशान है दोस्तों इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखकर आज मैं आपक स्तार से किया है यह पूरी तरह से प्रक्रतिक है आए देखते हैं खस-खस दूद को बनाना किस तरह है इसे कब सेवन करना है कितनी महात्राय में सेवन करना है और इसके क्या-क्या फैदे हैं दोस्तों आपने तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब सब्सक्राइब कर लीजिए और यह वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर भी करना एक किलास दूद में एक चम्मच खस-खस डाल दीजिए और उसे उबाल लीजिए और रात को सुने से पहले या तो भर के खाने के दो घंटे के बाद इसे पी लीजिए दूद भर्बर नीदा गी और पका चहरा खिला करेंकर रहेगा खासी को खत्म करके सांस की समस्या से भी निजाति लाता है गुर्दे के पत्री के लिए भी आप इसका सेवन कर सकते हो किडिनी में स्टून बनने से रोपता है चहरे की जूरियों से परिशान है तो चींदा ना करें इसके सेवन से चहरी के जूरियां गायब हो जाएगी चहरा आपका ग्लो करेगा यह स्कीन में हमेशा नमी बनाया रखता है अगर आपको पाचन से जुड़ी समस्या हो तो इसका सेवन फायदा करता है और शरीर को नई उर्जह प्रदान करता है या पेट में बढ़ने वाली गरिमी को शांत करता ह अगर आप मांसिक तनाव से गुजर रहे हो तो इसका सेवन लाबदायक है इसके सेवन से आप हमेशा तनाव मुक्त रहेंगे सर्दी जुकाम को कम करने में भी मदद करता है जिसकी भाई बैनों को हमेशा सर्दी जुकाम रहता हो तो इसका सेवन आज इसे ही शुरू कर दे ब्लड प्रेसर के मरेज के लिए खसकस का सेवन काफी फायदे मंद है इसके सेवन से शरीर में खोन की कमी दूर होती है और इनीमिया से बचा जा सकता है इसके अलावा भी दोस्तों खसकस दूद के बहुत सारे से फायदे हैं तो आप इसे अपने आहर में जरूर शामिल करें रात को सोने से पहले एक गलास खसकस वला दूद पीकर सो हैं और इसे पीने के बाद कुछ भी खाय पिये नहीं तो आज किस वीडियों बस इतना ही है दोस्तों मुझे पूरी आशा है कि जानकारी आपको अच्छी लगी होगी आप इस वीडियो को शेयर कीजे और होसला मुझाय के लिए वीडियो को लाइक करके चाहिए आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद